आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये हमारा आज का सवाल, आइए इसे हल करते हैं। भूखंड 100 मीटर गुणे 80 मीटर के तल को उठाने के लिए एक ढेर की मिट्टी बिछाई जाती है। ढेर का आधार आयताकार 10 मीटर गुणे 8 मीटर है, जिसकी ऊर्ध्वाधर काट 2 मीटर ऊंचाई का समलंब है। ढेर का शीर्ष 8 मीटर गुणे 5 मीटर है, तो भूतल कितने सेंटीमीटर ऊंचा उठाया जा सकता है? आइए दो, दोस्तों इस सवाल को हल करते हैं। सबसे पहले हम मिट्टी का आयतन निकालेंगे, कितनी मिट्टी है हमारे पास, मिट्टी का आयतन निकालेंगे। वो दोस्तों कुछ इस प्रकार होगी कि ये आधार का और ये शीर्ष का एक ट्रेपेजियम आकार का यानी कि समलंब आकार का क्यूबॉइड जैसा कुछ बनेगा, जिसे हम ट्रेपेजॉइडल बोलते हैं, और दो मीटर उसकी ऊंचाई होती है। तो इसका दोस्तों सूत्र होता है एक बटे दो आधार, आधार की जो लंबाई होगी, अगर हम कह लें उसे बी वन, धन शीर्ष की जो लंबाई होगी बी टू, गुणे में दोस्तों पूरी ऊंचाई जो होगी जो दो मीटर दी हुई है एच, गुणे में दोस्तों आधार और शीर्ष दोनों की जो लंबाई होगी एल, जो दोनों में लंबाई कॉमन होगी उसे लिखेंगे। यहाँ पर हो जाएगा एक बटे दो, यहाँ इसकी दोस्तों पाँच मीटर, एक की दस मीटर है, तो आधार की तो पाँच मीटर हो गई, दस मीटर हो गई, और शीर्ष वाले की पाँच मीटर हो गई, और ऊंचाई हमें दो दी हुई है गुणे एल, एल जो दोनों में कॉमन है आठ आठ, ये लंबाई होगी उस ट्रेपेजॉइडल की। तो यहाँ से दोस्तों मिट्टी का आयतन पता चलेगा दस पाँच पंद्रह, ये दो से दो कट जाएगा, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, एक सौ बीस वर्ग मीटर हो जाएगा, मीटर की घात तीन। और दोस्तों उसको कितना भूखंड को उठाया जा सकता है, आयताकार भूखंड है, आयताकार भूखंड को की ऊंचाई कैसे पता चलेगी, इस मिट्टी के आयतन के बराबर उसका आयतन होगा। भूखंड पर मिट्टी डलने के बाद जो आयतन होगा वो इस प्रकार होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ये ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है, ये मिट्टी के आयतन के बराबर होगा 120। तो इसे हम हल करेंगे दोस्तों, ये हमारा कुछ इस प्रकार से हल होगा। एक जीरो से एक जीरो हम काट देंगे, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों एच बराबर में बारह बटे अस्सी गुणे दस। तो इसे आगे हल करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों चार दूनी आठ, ये बीस बन जाएगा और चार तिहाई बारह, ये बन जाएगा दोस्तों तीन बटे बीस धाम में दो सौ, तीन बटे दो सौ बन जाएगा। अगर ये दोस्तों इतनी मीटर ऊंचाई आ गई तीन बटे दो सौ, एच बराबर में तीन बटे दो सौ मीटर है, इसको हम सेंटीमीटर में बदलने के लिए सौ से गुणा कर देंगे, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है। ये दो जीरो जीरो कट जीरो कट जाएगा दोस्तों, ये बचेगा तीन बटे दो सेंटीमीटर यानी कि एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ये इसकी ऊंचाई आ गई। कौन सा विकल्प दिया हुआ है, ये हुआ है डी विकल्प, एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।